Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबको बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, इस twin flame journey में अधिकांश लोग जो मैरिड ट्विन हैं, यानी कि ऐसे twin flames जिनकी शादी किसी और पार्टनर से हो चुकी है, अब उनकी लाइफ में उनका ट्विन आया है और ऐसे में वो बड़े धर्म संकट में है, क्योंकि एक ओर उनका दाम्पत्य जीवन है, उनकी जिम्मेदारी है और दूसरी ओर उनका ट्विन। तो यहाँ पर उनकी सिचुएशन बहुत पेनफुली हो जाती है। बहुत से लोगों का यही क्वेश्चन होता है कि हम अपनी जर्नी को पूरा क्यों करें, क्योंकि बहुत से इश्यूज होते हैं। एक मैरिड twin flames के बहुत से इश्यूज होते हैं और इसी को आज मैं इस वीडियो के द्वारा बताने जा रही हूँ। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसे पूरा सुनिए, ध्यान से सुनिए। एक मैरिड ट्विन की लाइफ में ऐसा हो सकता है कि आपका ट्विन आपकी शादी के बाद आपकी लाइफ में आए और कुछ परिस्थितियों में ऐसा होता है कि आप अपने ट्विन से पहले ही मिल चुके होते हैं, लेकिन किसी कारणवश उनसे मैरिज नहीं हो पाती, आपकी मैरिज किसी और से हो जाती है और उसके बाद आपके ट्विन आपकी लाइफ में एक बार फिर से एंटर करते हैं। तो उस वक्त आप एक दोराहे में होते हैं, धर्म संकट में होते हैं कि मैं अपने दाम्पत्य जीवन को चलाऊं या अपने ट्विन के साथ अपने इस कनेक्शन को, क्योंकि जहां एक और आपकी जिम्मेदारी है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपके पारिवारिक जीवन में, वहीं दूसरी ओर आपका ट्विन, आपकी सोल का आधा हिस्सा जो आपको हर वक्त खींचता रहता है, क्योंकि उसका अट्रैक्शन ही इतना ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर बहुत से ऐसे इश्यूज हैं जो आपकी लाइफ में दिखाई देंगे। फर्स्ट पॉइंट है मूव ऑन न कर पाना। आप जब ये देखेंगे कि मैं अपनी पारिवारिक ज़िंदगी में अपने पति या पत्नी के साथ एक अच्छा जीवन व्यतीत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, और अचानक से ट्विन जब आपकी लाइफ में आ जाएगा तो उसका अट्रैक्शन इतना ज़्यादा होगा जैसे कोई जादू, आप न चाहते हुए भी उनकी ओर आकर्षित होते जाएंगे और आपके मन में ये बात आएगी कि मैं एक फैमिली में हूँ, मेरे पति है, पत्नी है, बच्चे हैं, मेरा मन उनकी ओर नहीं जाना चाहिए। लेकिन उसके बाद भी आप अपने मन को मना नहीं पाएंगे, क्योंकि बार-बार आपका मन, आपकी आत्मा आपके ट्विन की ओर ही भागेगी और उस वक्त आपको यही लगेगा कि क्या मैं गलत कर रही हूँ या गलत कर रहा हूँ। एक गिल्ट आएगा आपके अंदर, क्योंकि एक और आपका पारिवारिक जीवन है, और दूसरी ओर जो आपका ट्विन है, और ट्विन के आने से आपके जीवन में एक तूफान आ जाता है, एक तहलका मच जाता है। ट्विन वो होता है क्योंकि वो आपकी सोल का आधा हिस्सा है और वो आया ही इसलिए है क्योंकि अब आपको अवेकनिंग की ज़रूरत है, क्योंकि आपने एक सोल कॉन्ट्रैक्ट किया है डिवाइन से और उसके तहत आप इस धरती में आए हैं क्योंकि आपको अपने पर्पस से मिलना है और वो डिवाइन टाइम आ चुका है, इसीलिए आपका ट्विन आपकी लाइफ में आया है। लेकिन अब आप अपनी लाइफ को बैलेंस कैसे करेंगे अपने पारिवारिक जीवन में और अपने ट्विन के साथ अपने कनेक्शन में, ये एक सबसे बड़ी समस्या होती है। तो उस वक्त आप अपने इस कनेक्शन से, अपने ट्विन के साथ इस कनेक्शन से मूव ऑन करने की कोशिश करेंगे। आप सोचेंगे कि मैं अपनी मैरिड लाइफ में जो मेरी ज़िंदगी बहुत ही स्मूथली चल रही थी, अच्छे से रहूँ या इसे पूरा करूँ, लेकिन बार-बार आपका ट्विन दस्तक देगा आपके लाइफ में। आप न चाहते हुए भी उनकी ओर मुड़ जाएंगे, आप नहीं चाहेंगे लेकिन उसके बाद भी बार-बार वो आपके सामने आएगा, आपसे टकराएगा, क्योंकि डिवाइन ही है जो बार-बार उनको आपके सामने ला रहे हैं। उनसे मिलना जो हो रहा है वो आपको मिलवाया जा रहा है डिवाइन के द्वारा, और इसी वजह से आप चाहकर भी मूव ऑन नहीं कर पाएंगे। आप सोचेंगे कि मैं अपनी फैमिली लाइफ में खुश रहूं, बिल्कुल बैलेंस बनाकर चलूं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि आपका मन बार-बार आपके ट्विन की ओर भागेगा। सेकंड है, आप उन्हें भूल नहीं पाएंगे। आप जब अपने ट्विन से मिलते हैं पहली बार या आपकी शादीशुदा लाइफ में आने के बाद, लेकिन आप अपने ट्विन से मिलने के बाद उन्हें भूल नहीं पाते, चाहे आप उनसे पहली बार मिले हो या कई बार मिले हो, लेकिन आप उन्हें भूल नहीं पाएंगे। आपके दिमाग में चौबीसों घंटे आपका ट्विन ही चलेगा, हर वक्त उन्हीं की याद आएगी। किसी भी काम में आपका मन नहीं लगेगा। आप कोई जॉब या सर्विस करते हैं, आप एक हाउसवाइफ हैं, कुछ भी, लेकिन आपके काम में आपका मन नहीं लगेगा। उस वक्त आपको यही लगेगा कि ये कौन सा इंसान है जिसने मेरे जीवन में इतना तहलका मचा कर रख दिया है, मैं इसे भूलने की कोशिश कर रही हूँ, कर रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। वो इसलिए क्योंकि वो आपका ट्विन है, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड से जुड़ा हुआ है। आपका सबकॉन्शियस माइंड एक ही होता है और आप हमेशा टेलीपैथी के माध्यम से बातें करते रहते हैं। आपको शब्दों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, आप विचारों से ही बातें करते हैं। चाहे आप देश में रहे, विदेश में रहे, आप विचारों के द्वारा एक दूसरे से बात कर सकते हैं और सोल लेवल पर आप कनेक्ट रहते हैं।
हालांकि यह बात आपको पता नहीं चलती, क्योंकि जब आप इन बातों से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं तो सर्च करते हैं और उसके बाद आपको पता चलता है कि ये twin flame जर्नी है और जो इंसान मेरी लाइफ में आया है। थर्ड पॉइंट है, स्पिरिचुअल हो जाते हैं। आप चाहे कितने भी मटेरियलिस्टिक हों, लॉजिकल माइंड के हों, संसारिक चीज़ों के पीछे भागने वाले हों, लेकिन आपका ट्रू ट्विन आपको स्पिरिचुअल बना देगा। वह आपकी ज़िंदगी को आध्यात्म के रास्ते में मोड़ देगा। आप चाहे पहले पूजा पाठ भक्ति साधना नहीं करते थे, लेकिन अब आपका मन करेगा कि मैं भक्ति साधना करूं, ईश्वर से कनेक्ट रहूं, पूजा पाठ करूं, उनकी स्तुति करूं, महिमा करूं, और इसके द्वारा आप डिवाइन से कनेक्ट हो जाते हैं। आपका जीवन अचानक ही अध्यात्म की ओर मुड़ जाता है। आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करने लगते हैं, ध्यान साधना, मेडिटेशन, inner work करने लगते हैं और इसमें आप आगे बढ़ने लगते हैं। आप अगर अपनी लाइफ को पहले देखें तो हो सकता है कि आप अपने जॉब, अपनी सर्विस, बिजनेस, स्टेटस, कैरियर को लेकर बहुत ज़्यादा उत्सुक थे और इसमें सक्सेस को पाने के लिए आप रात दिन मेहनत करते थे, लेकिन अब आपका झुकाव अध्यात्म की ओर होगा। आपको लगेगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करूं, प्रार्थना करूं, डिवाइन से बातें करूं। यही वो समय है जब आप अवेकनिंग के मार्ग में चल पड़ते हैं, क्योंकि आपका ट्रू ट्विन ही है जो आपको अवेकनिंग के रास्ते पर चलाता है, और वो इसलिए ताकि आप डिवाइन से कनेक्ट होएं और अपने उद्देश्य तक पहुँचे, क्योंकि इसके द्वारा ही आप अपने जीवन में एक फाइव डी की यात्रा करते हैं। पहले आपकी सोच चाहे कितनी भी थ्री डी की थी, लेकिन अब आप यात्रा करेंगे फाइव डी की, फाइव डायमेंशन रेस करेंगे। तो आपके ट्रू ट्विन के आने से आपके जीवन में ये बदलाव होता है कि आप स्पिरिचुअल हो जाते हैं। लेकिन इसके साथ ही जो आपका ट्विन है वो लॉजिकल माइंड का ही रह जाता है, क्योंकि जो डीएम है वो लॉजिकल होते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, वो ज़्यादा स्पिरिचुअल नहीं हो पाते। इसीलिए आप दोनों में ये असमानता होती है कि आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं और वो बहुत ज़्यादा लॉजिकल हैं। इसीलिए बबल फेस में या जब आप एक दूसरे से मिलते हैं तो आप चाहे कितनी भी स्पिरिचुअल बातें उनसे करें, वो उन पर विश्वास नहीं करते और ज़्यादा दिलचस्पी भी नहीं दिखाते, क्योंकि उनकी जो सोच है वो थ्री डी की चीज़ों में रहती है, वो उन्हीं से प्रभावित होते हैं। फोर्थ पॉइंट है, चक्रास एक्टिवेट होते हैं।
आप जब अपने ट्रू ट्विन से मिलेंगे तो आप दोनों के चक्रास एक्टिवेट होने शुरू हो जाएंगे। ये पहली बार है, क्योंकि चाहे आप किसी कार्मिक कनेक्शन में हो या किसी नॉर्मल सोलमेट कनेक्शन में, आपकी अवेकनिंग उस प्रकार नहीं हो पाएगी जितनी ट्विन के साथ होती है, क्योंकि ट्विन का आना ही ये दर्शाता है कि आपको अवेकनिंग की ज़रूरत है। और इसीलिए जब आप मिलते हैं तो आपके हार्ट चक्र एक्टिवेट होते हैं, आप लव की वाइब्रेशन में होते हैं, अनकंडीशनल लव में होते हैं और आप दोनों के चक्रास एक्टिवेट होने शुरू हो जाते हैं। इसीलिए जब रनर चेजर का गेम आता है और आप दोनों एक दूसरे से भागना शुरू करते हैं, जब आप एक दूसरे को आईना दिखाना शुरू करते हैं और आपके तमाम वुंड्स डार्कनेस सरफेस पे आने लगते हैं, तो फिर एक रनर बन जाता है और दूसरा चेजर, और यहाँ से एक रनर चेजर का गेम शुरू होता है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी समस्या है कि आप यही देखेंगे कि मेरा जो ट्विन है वो पहले तो मुझे बहुत प्यार करता था, मुझे बहुत सपोर्ट करता था, हेल्प करता था, लेकिन अचानक से उसका बिहेवियर इतना बदल कैसे गया, वो क्यों रन कर रहा है? वो इसलिए क्योंकि अब आप लोगों में रनर चेजर का गेम शुरू हो गया है। और बहुत से लोग इस बात को जान ही नहीं पाते कि सामने वाला आखिर भाग क्यों रहा है। जब आप इसे सर्च करेंगे तब आपको पता चलेगा कि हम twin flame जर्नी में हैं और वो डीएम है, इसीलिए वो रन कर रहा है। तो वो डीएम रन क्यों कर रहा है? क्योंकि वो डीएम एनर्जी में है, आप डीएफ एनर्जी में हैं। अगर inner work करके आप डीएम एनर्जी में आ जाए तो वो डीएफ एनर्जी में आ जाएंगे। इसीलिए रनर चेजर का जो गेम है वो बदल जाता है। पहले डीएफ डीएम के पीछे भागती है और एक ऐसा पड़ाव आता है जब डीएम डीएफ की ओर भागते हैं। फिफ्थ पॉइंट है इंटेंस कनेक्शन। आपका आपके ट्विन के साथ एक इंटेंस कनेक्शन है जो बाहरी तौर पर दिखाई तो देता है शारीरिक रूप से कि आप एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं, एक चुंबकीय आकर्षण है, लेकिन वास्तव में ये सोल का आकर्षण होता है। सोल एक दूसरे को खींच रही होती है। और जब आप बबल फेस में होते हैं और अधिकांश लोगों में इंटीमेसी होती है, तो उस समय को आप कभी भी अपनी ज़िंदगी में भूल नहीं सकते, क्योंकि अपने ट्विन को स्पर्श करना, उन्हें किस करना, उन्हें हग करना, ये एक ऐसा एहसास है जो ट्विन अपनी ज़िंदगी में कभी भी भूल नहीं सकता, क्योंकि उस वक्त आप महसूस करते हैं कि आप फुलफिल हो गए, आप पूरे हो गए, आप में कोई अधूरापन नहीं है, जो मेरा था वो मुझे मिल गया।
तो उसके बाद अगर आप अपने स्पाउस के साथ कनेक्शन में जाते हैं तो फिर उनके साथ इंटीमेट होने में आपको परेशानी होगी, क्योंकि अगर आप फोर्सफुली जाएंगे तो फिर आपकी आत्मा इसे स्वीकार नहीं करेगी, क्योंकि आपकी आत्मा सिर्फ अपने ट्विन को चाहती है। और एक और जहां आपकी फैमिली लाइफ है, जो आपके स्पाउस है वो थ्री डी मेंटलिटी के हैं। अब उनके साथ आपको अपना पारिवारिक जीवन चलाना है, अपने इस कनेक्शन को चलाना है। एक और जहां पर आपकी आत्मा इस बात से आपको रोक रही है, लेकिन अगर आप उनके साथ इंटीमेट होते भी हैं तो फिर आप में एक गिल्ट आ जाता है, और वो इसलिए क्योंकि आप अपने ट्विन के साथ इंटीमेट हो चुके हैं, क्योंकि यही वो कनेक्शन है जिसे हम कहते हैं इंटेंस कनेक्शन, जिसकी वजह से आप अपने स्पाउस के साथ एक दूरी को महसूस करते हैं। कभी भी उनके साथ आप संतुष्टि को महसूस नहीं कर पाएंगे, सेटिस्फाई नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आपका ट्विन आपको कंप्लीट करता है। उनके साथ रहकर आपको लगता है कि मेरी आत्मा पूर्ण हो गई, मुझे अब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। हालांकि ये दिखाई तो देता है शारीरिक, लेकिन ये होता है आत्मिक। आत्मा की चाह, आत्मा चाहती है उनसे मिलना, उसके साथ रहना। आज मैरिड ट्विन की ये स्थिति है कि बहुत से लोगों के डाइवोर्स होने वाले हैं, बहुत से लोग अपने पारिवारिक लाइफ में हैं क्योंकि सोसाइटी को देखना है, फैमिली को देखना है, बच्चों को देखना है, जिसकी वजह से वो एक साथ है, एक ही छत के नीचे, लेकिन उसके बाद भी अलग-अलग, उनमें कोई कनेक्शन नहीं है। बहुत से डीएफ अपने स्पाउस से, अपने पति या पत्नी से कह चुके हैं कि हम आपके साथ इंटीमेट नहीं होंगे, क्योंकि ये उनकी आत्मा की पुकार है। अब इस बात को उनके स्पाउस नहीं समझते, क्योंकि जो टकराव है इसी वजह से होता है, जो झगड़े या विवाद होते हैं वो इसी वजह से होते हैं, क्योंकि जो ये कनेक्शन है, अगर आप किसी के साथ दाम्पत्य जीवन में हैं तो वहाँ पर भी कोई मांग है, उनको भी नीड है, लेकिन अगर आप उनकी नीड को पूरा नहीं करोगे तो वहाँ पर झगड़े और विवाद होंगे, आपका पारिवारिक जीवन असंतुलित हो जाएगा। क्योंकि जो ये इंटीमेसी है यही वास्तव में एक की है, एक चाबी है अपने दाम्पत्य जीवन को खुशहाल और आनंदपूर्ण बनाने की। लेकिन आप अपने स्पाउस के साथ एक फैमिली लाइफ में थे ज़रूर, लेकिन अब आपके ट्विन के आने के बाद आपके जीवन में भूचाल आ चुका है।
क्योंकि अब आपकी आत्मा आपके ट्विन की ओर भागती है। वो चाहे आपको मिले या ना मिले फिजिकली, लेकिन आपकी आत्मा किसी और के साथ रहना या उनके साथ इंटीमेट होना पसंद नहीं करती। और ये क्या हो रहा है? ये एक अवेकनिंग का दौर है, क्योंकि अब आपकी आत्मा को चेतना के स्तर पर आगे बढ़ना है। इसीलिए एक ऐसी स्थिति आती है जब आपके ट्विन भी रन कर जाते हैं, दूसरी ओर आपका पारिवारिक जीवन भी पूरी रीति से बिखर जाता है, तो उस वक्त आप कहते हैं कि ना तो मुझे मेरा ट्विन चाहिए और न ही मेरा स्पाउस, अब मुझे सिर्फ पीस चाहिए, मुझे शांति चाहिए। और आप शांति की तलाश में निकल पड़ते हैं। और वही है आपकी एक ऐसी जर्नी जो आपकी आत्मा को परमात्मा तक पहुंचा देती है, क्योंकि अब आपकी आत्मा परमात्मा से मिलना चाहती है और परमात्मा से मिलकर ही आप एक शांतिपूर्ण स्थिति में पहुंचेंगे। तो यहाँ तक पहुंचाने का जो रोल है, जो किरदार है, वो किसने अदा किया? आपके ट्विन ने, क्योंकि उसके आने के बाद ही आपके जीवन में ये तमाम बातें होनी शुरू हुई है। सिक्स पॉइंट है, आपका ट्विन ही आपको कंप्लीट करता है। आप चाहे सिंगल हो या मैरिड ट्विन, आपकी लाइफ में आपके ट्रू ट्विन का आना ये दर्शाता है कि वो आपको कंप्लीट करने आया है, वो आपको खुद से जोड़ने के लिए आया है। क्योंकि अगर आप अपने ट्विन से पहले मिले थे और अब शादी के बाद वो आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, तो इसका मतलब आपकी सोल जर्नी, आपकी एक आध्यात्मिक यात्रा शुरू हो रही है जिसमें आपकी आत्मा को परमात्मा से मिलना है। आप चाहे एक सोलमेट कनेक्शन में हो या कार्मिक कनेक्शन में, हर कनेक्शन में आपको एक अलग अनुभूति होगी, लेकिन आपके ट्विन के साथ जो आपका कनेक्शन है उसकी अनुभूति बहुत अलग होगी। बहुत ही अद्भुत और अलौकिक दर्शन होंगे। बहुत से ऐसी दैवीय बातें आपको दिखाई देंगी, सुनाई देंगी, महसूस होंगी, क्योंकि twin flames के साथ जो भी बातें होती है, जो inner work करते वक्त वो अपने जीवन में अवेकनिंग के दौरान ये देखते हैं, synchronicity, telepathy, angelic numbers, feathers का मिलना, देवी देवता के दर्शन, ड्रीम में, विजन में, एस्ट्रल ट्रेवल, टाइम ट्रेवल और पता नहीं कितने तरह की बातें जो वो अपने जीवन में अनुभव करते हैं। ये नॉर्मल लोग अनुभव नहीं करते।
क्योंकि आपके ट्विन के आने के बाद आपके चक्रास एक्टिवेट होने शुरू होते हैं, आपकी कुंडलिनी राइस होनी शुरू होती है और जब आपकी कुंडलिनी राइस होनी शुरू होती है तो वो ऊर्ध्वगामी चलती है ऊपर की ओर, रूट चक्र से सहस्त्रार चक्र की ओर, और ये आत्मा से परमात्मा का मेल होता है। इसी वजह से आप चेतना के स्तर पर आगे बढ़ने लगते हैं, आप डायमेंशन रेस करने लगते हैं, आप थ्री डी से फाइव डी की और उससे भी ऊपर की यात्रा करने लगते हैं। इसीलिए ये सारी बातें आपको अनुभव होती है, इसीलिए ये एक दिव्य यात्रा है, ये एक दिव्य जर्नी है और जो काम आपका ट्विन करता है वो कोई और नहीं कर सकता, क्योंकि वही है जो आपको कंप्लीट करता है। क्योंकि सोलमेट और कार्मिक कई हो सकते हैं, लेकिन ट्विन एक ही होता है, क्योंकि वो आपकी सोल का आधा हिस्सा होता है। जब भी आप अपनी इस जर्नी में होंगे तो एक रोमांच को महसूस करेंगे। जब आप ये देखेंगे कि मेरा ट्विन, मेरी सोल का आधा हिस्सा जो एक अलग बॉडी में है, मेरे सामने है, और ये बहुत ही रोमांचकारी है। इसीलिए ये जर्नी बहुत स्पेशल जर्नी है, बहुत ब्लेस्ड जर्नी है और बहुत ब्लेस्ड लोगों को मिलती है। तो प्रियो, इस प्रकार देखा जाए तो एक मैरिड twin flames की लाइफ में बहुत से इश्यूज होते हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर आप inner work करते हैं, खुद पर काम करते हैं और डिवाइन से सोल मर्जिंग करते हैं, तो आप अपने उद्देश्य तक पहुंच जाते हैं। जो मंजिल आपके लिए रखी गई है, जिसके लिए आपको इस धरती पर भेजा गया है, वहाँ तक आप पहुँच जाते हैं और वहाँ तक पहुँचाने का जो काम है वो आपका ट्विन ही करता है। भले ही वो आपसे आपकी शादी से पहले मिले या शादी के बाद, लेकिन उसके आने के बाद ही आपकी अवेकनिंग शुरू होती है। आप डिवाइन से कनेक्ट होते हैं, डिवाइन से सोल मर्जिंग करते हैं और अपने Soul Purpose तक भी पहुंच जाते हैं। तो जब आपकी आत्मा को ही पता चल गया कि उसका उद्देश्य क्या है, वही तो मोक्ष है, तो इसका मतलब आपका ट्विन वही आपको मोक्ष तक पहुंचाने के लिए आता है। और जिसे आप फिजिकल बॉडी में बाहर देख रहे होते हैं वो वास्तव में आप ही होते हैं। आप खुद से जुड़ रहे होते हैं, खुद से मिल रहे होते हैं और ये एहसास बहुत अलग है, क्योंकि ये हेवनली है, खुद से मिलना, उसे जिसे आप फिजिकल फॉर्म में बाहर देख रहे हैं, लेकिन उस वक्त आप एक ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं जहां पर आपको मालूम होता है कि मेरा ट्विन मैं ही हूं, वो मेरे ही भीतर है।
मेरा डीएम, मेरा डीएफ मैं ही हूँ। तो जब आप यहाँ तक पहुँच जाते हैं तो आपकी जर्नी पूरी हो जाती है, आप एक पूरी तरह से एक अवेकन सोल बन जाते हैं। और जब आप अवेकनिंग में आ जाते हैं तो आपके ट्विन भी अवेकनिंग में आ जाते हैं। और जिस प्रकार ये एक नियम है कि अगर आप दोनों की एनर्जी इक्वल हो जाए तो डिवाइन इस थ्री डी प्लेनेट पर आपको रीयूनियन में ला देते हैं। अब जैसा भी आपने सोल कॉन्ट्रैक्ट में लिखवाया होगा वैसा रीयूनियन आपको मिलता है। तो प्रियो, ये जर्नी बहुत खूबसूरत है और जिन्होंने भी इस जर्नी को पूरा किया है वो जानते हैं कि वो किस तरह से महसूस करते हैं, क्योंकि आपका ट्विन आप ही हैं। तो आज के लिए प्रियो इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।